तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग कंपेर करने वाल है बोट वाच आईरिस को नौइस फिट एवाल टो के साथ सबसे पहले बात करते हैं एक डिस्प्ले की तो एवाल टो में हमें 1.2 इंचे का एमोले डिस्प्ले जो है वो देखने को मिल जाएगा वही दोस्तो बोट वाच आईरिस में हमें 1.39 इंच का एमोले डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा मतलब यहाँ पे बोट वाच आईरिस में हमें बड़ा डिस्प्ले जो है वो देखने को मिल रहा है बात करते हैं पिक्सल डेंसिटी की तो noise fit evolve 2 में हमें 327 पिक्सल पर इंच की पिक्सल डेंसिटी देखने को मिल जाएगी वही दोस्तो बोट वाच आईरिस में हमें 462 पिक्सल पर इंच की पिक्सल डेंसिटी देखने को मिल जाएगी मतलब यहाँ पे हमें डेंसिटी जो है वो बोट वाच आईरिस में अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी लेकिन दोस्तो यहाँ पे difference आता है always on display में यहाँ दोस्तो noise fit evolve 2 जो है वो always on display के साथ आता है अभी बात करते हैं health features की तो noise fit evolve 2 में में heart rate murdering का support मिल रहा था SPO2 murdering, sleep murdering, stress murdering का support देखने को मिल रहा था लेकिन यहाँ पर boat watch iris में हमें SPO2 murdering, heart rate murdering और sleep murdering का support जो है हो देखने को मिल जाएगा बात करते हैं sports mode की तो noise fit evolve 2 में हमें 12 sports mode जो है हो देखने को मिल जाएगे वही दोस्तो boat watch iris में हमें सिर्फ एक sports mode देखने को मिलेंगे अभी बात करते हैं water resistance की तो boat watch iris जो है हो IP68 rated sweat, splash और dust resistant होने वाला है वही दोस्तो noise fit evolve 2 जो है हो 3 atmospheric level तक water resistant होने वाला है मतलब आप इसे पहन कर पानी के अंदर 30 मिटर्स की डेप तक easily जा सकते हो अभी बात करते हैं battery की तो यहाँ पे दोनों ही जो smart watches है उनमें आपको up to 7 days का battery backup जो है हो मिलने वाला है लेकिन दोस्तो noise fit evolve 2 में यहाँ पे insta charge technology का use किया गया है जिसके हैं से क्या होगा अगर आपने इससे 30 मिनिट्स भी charge किया तो यहाँ पे आपको 5 days का battery backup जो है हो मिलने वाला है तो बस दोस्तो यह थी overall comparison noise fit evolve 2 की boat watch iris के साथ तो दोस्तो मैं आपको बता देना चाहूंगा कि यहाँ पे आपको boat watch iris में अच्छा कासा display जो है वो देखने को मिलेगा लेकिन sports mode और water resistance के मामले में noise fit evolve 2 जो है वो काफी आगे निकल जाता है तो दोस्तो आपको लसी smart watch purchase करना चाहोगे आप मुझे कमेंट में जरूर बता सकते हो तो बस दोस्तो यही था आज के वीडियो में आपको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो लाइक करो चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करो तो लें मामाई दिस आजेशिन में ओर है आउट